क्या आपने कभी केपीआई यानी कि Key Person of Influence के बारे में सुना है? Key Person of Influence एक ऐसा इंसान होता है जो अपने फील्ड में प्रभावशाली या बेहद इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ दूसरे लोगों से वेल कनेक्टेड होता है। ऐसे लोगों को कई मौके मिलते हैं और उन्हें एक्सपर्ट की तरह देखा जाता है। लेकिन केपीआई यानी कि Key Person of Influence इतना सब कुछ करने के बाद भी कभी स्ट्रेच नहीं होता। वो ज़्यादा पैसा कमाने के साथ साथ ज़िंदगी का मज़ा भी करते हैं। केपीआई बनने के लिए आपको किसी डिग्री या ज़्यादा पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए बस आपको फाइव स्टेप्स फॉलो करने होंगे, जिनके बारे में आपको आज की समरी में मालूम होगा। तो आज की समरी है key person of influence, steps to become one of the most highly valued and highly paid people, जिसे लिखा है केविन हैरिंगटन और Daniel Priestley ने। केविन हैरिंगटन ने इंफॉर्मेशन या एससी नॉन टीवी industry की शुरुआत की थी। वो एक सीरियल एंटरप्रेन्योर, इन्वेस्टर और बोर्ड मेंबर भी हैं। केविन मशहूर टीवी शो शार्क टैंक के पैनल मेंबर भी थे। Daniel Priestley एक एंटरप्रेन्योर और एक मल्टी मिलीनियर है। गुड एंड ग्लोबल के फाउंडर और सीईओ भी है। ये कंपनी स्टार्टअप्स को औरों से हटकर बनने में और अपना स्केल बढ़ाने में मदद करती है। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की book summary key person of influence. John एक एक्सपीरियंस अकाउंटेंट है। जब वो 18 साल के थे तो उन्होंने सोचा कि सक्सेस पाने का सबसे अच्छा तरीका है अकाउंटेंट बनना, क्योंकि वो मैथ और इकोनॉमिक्स में बहुत अच्छे थे। अब जॉन 40 साल के होने वाले हैं। वो अपने काम में तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन लाइफ से फ्रस्ट्रेटेड और नाखुश हैं। जॉन को लगता है कि उन्हें अपने कैरियर में आगे बढ़ने के लिए और पढ़ाई करने की ज़रूरत है। दूसरे अकाउंटेंट्स भी ऐसा ही सोच रहे हैं। जॉन के पास अपने काम में कम फीस लेने के अलावा और कोई चॉइस नहीं है। बहुत से लोग जॉन जैसे हैं। वो अपने काम में बहुत अच्छे हैं, लेकिन उन्हें अपने काम में एक कमी सी महसूस होती है। उन्हें ऐसा महसूस होता है जैसे वक्त उनके हाथ से निकलता जा रहा है। वो अपने गोल को हासिल नहीं कर पाते हैं और अपनी ज़िंदगी में ली हुई चॉइसेस पर सवाल उठाने लगते हैं। इस समरी में आप समझेंगे कि चीज़ों को सही करने के लिए आपको अपनी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदलने की ज़रूरत नहीं है। आपको आगे पढ़ाई करने या कारपोरेट सेक्टर में और अच्छा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप छः महीने से एक साल के अंदर अपने फील्ड में Key Person of Influence बन सकते हैं। अपने फील्ड में ज़्यादा वैल्यू और ज़्यादा पैसा कमाने के लिए जिन पांच स्टेप्स की आपको ज़रूरत है उन्हें फाइव पीज कहते हैं। वो है पिच, पब्लिश, प्रोडक्ट, प्रोफाइल और पार्टनरशिप। यानी एक अच्छी पिच बनाना, कंटेंट को पब्लिश करना, एक प्रोडक्ट इकोसिस्टम बनाना, लगातार अपने प्रोफाइल को अपडेट करना और पार्टनरशिप बनाना।
इन स्टेप्स को फॉलो करने से आप अपना पसंदीदा काम करते हुए ढेर सारा पैसा कमा पाएंगे। आप फुलफिल्ड यानी कि संतुष्ट महसूस करेंगे और आपको पहले से कहीं ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज यानी कि मौके भी मिलेंगे। दुनिया बदल चुकी है। आपने शायद ध्यान दिया होगा कि फेमस सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स ने कैसे अपने कई लॉयल फैंस बना लिए हैं और इससे लाखों कमा रहे हैं। उनमें से कुछ तो सिर्फ 20 से 30 साल के हैं और उनमें से कुछ ने तो कॉलेज की डिग्री तक पूरी नहीं की है। इससे यह साबित होता है कि आप भी key person of the influence बन सकते हैं। वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको सिर्फ फाइव पीज की ज़रूरत है। आइए एक एक करके उनके बारे में बात करते हैं। पहला स्टेप है पिच। पिच इस सवाल का जवाब देती है कि आप क्या करते हैं। मशहूर शो शार्क टैंक में एंटरप्रेन्योर्स इन्वेस्टमेंट, एंडोर्समेंट और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए सामने पिच करते हैं, यानी उन्हें अपने प्रोडक्ट के बारे में बताकर उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करते हैं। शार्क्स पिच की क्वालिटी और डिलीवरी के बेसिस पर एंटरप्रेन्योर्स को चुनते हैं और उन्हें सपोर्ट करते हैं। अब मान लीजिए कि आप शार्क टैंक में आने वाले उन एंटरप्रेन्योर में से एक हैं। आपके पास शार्क के सामने पिच करने का सिर्फ एक ही मौका है। आपको उस मौके के लिए पूरी तरह से तैयार रहना होगा। इसमें आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बात करेंगे। शार्क्स को यह महसूस होना चाहिए कि आप खुद अपने प्रोडक्ट या सर्विस पर कितना विश्वास करते हैं। अपनी बात रखते हुए आपको पैशनेट और कॉन्फिडेंट होना चाहिए। शार्क्स आपके प्रोडक्ट के बारे में आपसे किस तरह के सवाल पूछ सकते हैं, उस बारे में स्टडी और प्रैक्टिस कीजिए। पिच करने से पहले आप शीशे या कैमरे के सामने बोल सकते हैं। आप अपनी फैमिली और दोस्तों से भी उनका फीडबैक ले सकते हैं। सही रास्ता दिखाने के लिए आप मेंटर्स भी ढूंढ सकते हैं। एडवाइस लेने के लिए ज़्यादा एक्सपीरियंस एंटरप्रेन्योर्स के पास जाने से डरे नहीं। अगर उन्होंने पहले कहीं कभी पिच दी होगी तो वो आपके वीक पॉइंट्स को आपको बता सकते हैं और आपके पिच को बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं। अगर आपको कोई पोलाइट या ठंडा सा रिस्पॉन्स देता है तो इससे ख़राब फीडबैक नहीं हो सकता। जैसे कि आप किसी को ये समझा रहे हैं कि आप क्या करते हैं और वो सिर्फ सिर हिलाकर मुस्कुरा देते हैं। वो आपके पिच के बाद सिर्फ ये कहते हैं कि इंटरेस्टिंग लग रहा है, आप ये काम कब से कर रहे हैं, तो वो इंसान सिर्फ पोलाइट हो रहा है। लेकिन सच तो यह है कि उसे आपकी बात में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। इमोशनल रिएक्शन पर ध्यान दीजिए। अगर कोई इंसान आपके पिच के बारे में सीधा सीधा कह दे कि वो उसे पसंद आया या बिल्कुल पसंद नहीं आया तो ये सबसे अच्छा होता है। आपका आइडिया कभी भी काम नहीं करेगा अगर कोई ऐसा जवाब दे तो ये पोलाइट फीडबैक से कहीं बेहतर है।
कम से कम आप ये तो जान पाएंगे कि उस इंसान ने आपकी बात सुनी और उस बारे में सोचा भी। आप उनके नज़रिए से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं और अपने प्रोडक्ट को बेहतर बना सकते हैं या अपग्रेड कर सकते हैं। बोरिंग मत बनिए, ये जानिए कि आप क्या कर रहे हैं और आप अभी कहाँ खड़े हैं। आप क्या करते हैं, इस सवाल के अपने जवाब को लेकर क्लियर रहें। एक पावरफुल पिच आपके लिए अनगिनत मौक़ों के दरवाजे खोल सकता है। अगर लोग आपके विजन पर विश्वास करते हैं तो वो उन दूसरे लोगों से भी आपके बारे में बात करेंगे जिन्हें वो जानते हैं। एक एंटरप्रेन्योर होने के नाते आपको हमेशा पिच करने की ज़रूरत होगी। आपको potential investors, suppliers, partners, customers और एम्प्लॉयज़ के सामने पिच करना होगा। आपको उन्हें अपने साथ काम करते रहने के लिए मनाना होगा। हर पिच का मेन गोल होता है अपने पर्पस के बारे में बताना। यही वो वजह होती है कि आप जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। ये प्रॉफिट कमाने से भी बड़ा गोल होता है। आइए कुछ मशहूर एंटरप्रेन्योर्स के एग्जाम्पल को देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के लिए बिल गेट्स का मकसद था दुनिया भर में हर घर में हर डेस्क पर एक पीसी का होना। मैकडोनल्ड्स के लिए रे क्रॉक का मकसद था अगर इंसान चांद पर जाता है तो हम वहां भी मैकडोनल्ड्स खोलेंगे और लाजवाब बर्गर को अच्छे प्राइस पर बेचेंगे। ओपेरा विनफ्रे का मकसद था दुनिया भर की सभी औरतों के साथ डेली इंस्पिरेशन शेयर करना। तो आप अपने मकसद को कैसे जान सकते हैं? ये आपको सुबह जल्दी उठने पर मजबूर कर देता है और देर रात तक जगाए रखता है। ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप अपना बिजनेस कैसे बनाते हैं और रिजल्ट्स कैसे हासिल करते हैं। ये उस मज़ेदार एक्सपीरियंस का एक जरिया होता है जो आप अपने कस्टमर्स और उन सभी लोगों के देते हैं जिनके साथ आप जुड़ते हैं। इसलिए पिच एक ऐसी स्टेटमेंट है जो आपके मकसद को समझाती है। अपने पिच को पूरे दिल से कहने की कोशिश करें। आपको इसे लिखना चाहिए और इसे तब तक बोलने की प्रैक्टिस करनी चाहिए जब तक आप इसे अच्छी तरह से डिलीवर ना कर सकें। ऐसा करने से आपसे याद करके सुनाने के बजाय फैशन और कॉन्फिडेंस के साथ बोल पाएंगे। यहाँ अपनी पिच को सही तरीके से बनाने के स्टेप्स दिए गए हैं। सबसे पहले खुद को एक ऐसा इंसान बनाएं जिस पर लोग विश्वास कर सकें। आपके ऑडियंस को यह पता होना चाहिए कि आप कौन हैं और उन्हें आपकी बातें क्यों सुननी चाहिए। अब अपना इंट्रोडक्शन खुद दे सकते हैं या एक ऐसे कॉलीग से जिसकी लोग इज्जत करते हैं खुद का इंट्रोडक्शन करवा सकते हैं। दूसरा प्रॉब्लम के बारे में खुलकर बताएं और ये भी बताएं कि आपको इसके बारे में कैसे पता चला। जैसे सारा ब्लैकली औरतों के अंडरगारमेंट्स के ब्रांड्स पैंट्स के मालिक हैं। वो एक कहानी सुनाती है कि कैसे वो अनकंफर्टेबल, शेपलेस और सिले हुए अंडरगारमेंट से परेशान हो गई थी। इसलिए सारा ने ऐसे अंडरगारमेंट्स बनाए जिनमें औरतें अलग-अलग कपड़ों के साथ पहन सकती हैं, जैसे वो ज़्यादा अट्रैक्टिव भी दिख सकती हैं। आपको किसी प्रॉब्लम को अपने ऑडियंस के सामने इस तरह पेश करना है कि उनका ध्यान आप पर से हट ना पाए।
तीसरा, उस प्रॉब्लम से होने वाले असर पर फोकस कीजिए। ये बताइए कि कैसे वह प्रॉब्लम लोगों की ज़िंदगी में जिन्हें जितना उन्हें लगता है उसे कहीं ज़्यादा असर डाल रही है। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ना निकल पाने से फ्यूचर पर होने वाले असर के बारे में भी बताइए। चौथा, उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्रेजेंट कीजिए। बेशक वो सोल्यूशन है आपका प्रोडक्ट या सर्विस। ये बताइए कि वो कैसे काम करता है और उसका प्रूफ भी दीजिए। इसके लिए आप स्टेटिस्टिक्स दिखा सकते हैं या केस स्टडी शेयर कर सकते हैं। आप किसी ऐसे एक्सपर्ट की भी मदद ले सकते हैं जो आपके प्रोडक्ट से होने वाले असर को साबित कर सकता है। पांचवा, आप जो चाहते हैं वो मांगिए। आपको ऑडियंस से क्या चाहिए? इन्वेस्टमेंट, सेल्स, पार्टनरशिप या कुछ और? ये बताइए कि आपने आइडिया को आगे ले जाने के लिए आपको उनसे क्या चाहिए, आप क्या चाहते हैं और क्यों चाहते हैं, इसके बारे में क्लियर, स्पेसिफिक और बोल्ड बनिए। आखिर में अपनी बात को पॉजिटिव तरीके से ख़त्म कीजिए। आपके ऑडियंस को आपकी पिच के आखिर में इंस्पायर्ड और एक्साइटेड फील होना चाहिए। आप इसे किसी आइडिया, कहानी या फ्यूचर के एक विजन को बताकर कर सकते हैं। लोगों को आपकी कही हुई हर बात याद नहीं रहेगी, लेकिन उन्हें यह जरूर याद रहेगा कि आपने उन्हें कैसा महसूस कराया था। आपको ऐसा लग सकता है कि इस तरह आपकी पिच कुछ ज़्यादा ही स्ट्रक्चर्ड हो जाएगी, लेकिन ये स्टेप आपको अपनी पिच में क्लैरिटी लाने में मदद करेंगे। अगर आप इसे ठीक से प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसके इम्पोर्टेंट पार्ट को करेक्ट ऑर्डर में नेचुरल तरीके से डिलीवर कर पाएंगे। अगर आपकी पिच सुनने से ऐसा लगे कि आपने बस उसे रट्टा मारा है तो इसका मतलब है कि आपने ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं की है। स्टेप टू, पब्लिश। आपकी पावरफुल पिच सुनने के बाद आपके ऑडियंस के मन में कुछ सवाल उठ सकते हैं। वो सोचने लगते हैं कि मुझे इसकी बात क्यों सुननी चाहिए, मैं इसके बारे में और ज़्यादा कैसे जान सकता हूँ, या मैं इस इंफॉर्मेशन को कैसे शेयर कर सकता हूँ। वो जानना चाहते हैं कि क्या आप ऐसे आइडियाज़ को डेवलप कर सकते हैं जिन पर विश्वास किया जा सके, और क्या आप सभी कामों को पूरा कर सकते हैं। आप कंटेंट को पब्लिश करवाकर ऐसा कर सकते हैं। किताब ये बताने का एक ऐसा जरिया है कि आप किसी टॉपिक के बारे में इतना जानते हैं कि आप उसके बारे में डिटेल में लिख सकते हैं। आर्टिकल्स, ब्लॉग्स और दूसरा ऑनलाइन कंटेंट लोगों को आपके बारे में जानने और दुनिया में कहीं भी आपका आइडिया को शेयर करने में मदद करता है। इंटरव्यू से पता चलता है कि उस फील्ड के दूसरे एक्सपर्ट्स के साथ आपके कैसे कनेक्शन है। कुछ सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स ने पब्लिश किए हुए कंटेंट की मदद से अपने करियर को आगे बढ़ाया है। मेटा की पुरानी सीईओ शेरिल सैंडबर्ग ने लीन इन नाम की किताब लिखी थी। वो वर्जिन ग्रुप के मालिक रिचर्ड ब्रेंसन ने लूज इन मी वर्जिनिटी नाम की किताब लिखी। डोनाल्ड ट्रंप और रॉबर्ट कियोसाकी ने साथ मिलकर why we want you to be rich और मिडास टच नाम की किताबें लिखी है। ये चैप्टर आपको अपनी किताब लिखना सिखाएगा। इसे आप तीस हज़ार से पचास हज़ार शब्दों में अपने चुने हुए टॉपिक पर खास इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं।
आप शायद ऐसा सोच रहे होंगे कि किताब लिखने के लिए आपके पास इतने आइडियाज़ नहीं हैं। आप शायद ये भी सोच रहे होंगे कि आपके आइडिया इतने स्पेशल नहीं है या काम के नहीं है, लेकिन जब भी कोई ऑथर अपनी पहली किताब लिखना शुरू करता है तो उसे खुद पर ऐसा ही शक होता है। इस चैप्टर में आप ऐसे टिप्स सीखेंगे जो आपको इस प्रोसेस में रास्ता दिखाएंगे। अगर आप तीस हज़ार शब्द नहीं भी लिख पाएँ तो आप इस इंफॉर्मेशन से आर्टिकल या ब्लॉग बना सकते हैं। आइए अब अलग-अलग तरह की किताबों और उनके फ़ायदों पर बात करते हैं। पहली है थॉट लीडरशिप। इसका मतलब है अपनी कहानी और बैकग्राउंड के बारे में लिखना। इसमें आप चीज़ों को लेकर अपने आइडियाज़ और अपनी राय बनाते हैं। इस तरह की किताब में आप एक स्टार की तरह होते हैं क्योंकि इसमें आपको अपने यूनिक नज़रिए पर बात करने का मौका मिलता है। थॉट लीडरशिप की किताब का एक एग्जाम्पल है six pack checks, change your mind, dance from your body. दूसरी है इंटरव्यू की किताब। इसमें आप अपने फील्ड के दूसरे Key Person of Influence का इंटरव्यू लेते हैं और उनकी कहानी, आइडियाज़ को दिखाते हैं। ऐसे कई के पी आई होंगे जो आपके सवालों का जवाब देने में खुशी महसूस करेंगे। आप इंटरव्यू को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और इसे पॉडकास्ट, वीडियो जैसे किसी दूसरे प्रोडक्ट के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटरव्यूज़ की किताब का इकलौता नुकसान ये है कि इसमें आप स्टार नहीं होते, लेकिन यह आपको एक ऐसे इंसान के तौर पर साबित करेगी जो अपनी industry में वेल कनेक्टेड है। तीसरी है टिप्स की किताब। इसमें आप कई आसान सॉल्यूशन और कुछ टिप्स शेयर करते हैं। इसका एक एग्जाम्पल है reshape, shape your body, own your life. Tips की किताब शुरू करने के लिए जिस टॉपिक को आप कवर करना चाहते हैं उसके बारे में दस कैटेगरी लिखें, फिर हर कैटेगरी के लिए दस टिप्स लिखें। ऐसा करने से आपके पास सौ टिप्स की यानी कि शॉर्ट टिप्स की एक किताब बन जाएगी। अगर आपने इसे सही तरीके से नहीं किया तो टिप्स की एक किताब आपको बिखरी हुई लग सकती है, लेकिन अगर आपने इसे सही तरीके से किया तो ये पढ़ने में आसान होने के साथ-साथ मज़ेदार भी होगी। आप इन टिप्स को अलग-अलग तरीके से लिखकर आर्टिकल्स या ब्लॉग बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथी है पिक्चर बुक या तस्वीरों की किताब। कुछ फील्ड्स को शब्दों से नहीं बल्कि तस्वीरों से बेहतर दिखाया जा सकता है। अगर आप शेफ, पेंटर, फोटोग्राफर या फैशन डिजाइनर है तो ये बात आपके लिए बिल्कुल सच साबित होगी। लोग खूबसूरत तस्वीरें देखना पसंद करते हैं। इसका इकलौता नुकसान यह है कि आपको अपनी किताब को हाई क्वालिटी में प्रिंट कराना होगा, जो महंगा भी हो सकता है। इसका एक एग्जाम्पल है seven mistakes people make with their headshot photos, जिसमें ऑथर ने कुछ ऐसे टिप्स शामिल किए हैं जो अच्छे और बुरे हेडशॉट के बीच के फ़र्क को दिखाते हैं।
पांचवी है क्रिएटिव पीस। ये एक फिक्शन स्टोरी या एक लेसन यानी कि सबक सिखाने वाली कहानी हो सकती है। लोगों को अच्छी कहानियाँ बहुत पसंद आती है और इसमें आप जितना चाहें उतना क्रिएटिव बन सकते हैं। इसका एक एग्जाम्पल है if your body could talk letters from your body to you, जिसमें ऑथर का शरीर उनसे बात करता है। तो आप अपनी किताब के लिए इन अलग अलग तरह की किताबों में से किसी एक को चुन सकते हैं। अगले स्टेप में आपको अपने मैसेज के बारे में डिसाइड करना है। आपकी किताब ऐसी होनी चाहिए जिसे रीडर्स को उनके किसी इंपॉर्टेंट सवाल का जवाब जरूर मिले। उनके सवाल कुछ ऐसे हो सकते हैं कि जैसे मैं अमीर कैसे बन सकता हूँ, मैं बोलने में ज़्यादा कॉन्फिडेंट कैसे बन सकता हूँ, या मैं अपना ब्रांड कैसे बना सकता हूँ। आपको अपनी किताब के कंटेंट को प्लान करना होगा। अपने सबसे ज़रूरी सवाल को एक कागज़ पर लिखें और रीडर्स के मन में उससे जुड़े किस तरह के सवाल आ सकते हैं उसकी भी एक लिस्ट बनाएं। आइडियाज़ को चैप्टर्स में बदलें और उन चैप्टर्स में डिस्कस करने वाले टॉपिक्स के बारे में सोचिए। इस तरह अपनी किताब प्लानिंग करने के लिए एक से दो घंटे लगाने से आपके लिए लिखना आसान हो जाएगा। इस प्रोसेस में कहीं ना कहीं आपको अपने टाइटल के बारे में भी कुछ आइडिया मिल जाएगा। उसे परफेक्ट की ज़रूरत नहीं है। आप फाइव पोटेंशियल टाइटल्स की एक लिस्ट बना सकते हैं और उनमें से सबसे अच्छे को चुनने के लिए अपने दोस्तों की मदद मांग सकते हैं। सबसे अच्छा तो ये होता है कि आपके टाइटल को एक Key Person of Influence की तरह हाईलाइट करनी चाहिए। इस तरह के टाइटल के कुछ एग्जाम्पल है प्रोसेस टू प्रॉफिट या विनिंग क्लाइंट ट्रस्ट। फीडबैक और गाइडेंस लेने के लिए आप एक राइट इन ग्रुप से जुड़ सकते हैं या एक राइटिंग कोच भी ढूंढ सकते हैं। उन लोगों के आसपास रहें जिन्होंने ऐसा पहले किया है। आप उनसे अपनी किताब लिखने और बेचने के बारे में बहुत कुछ सीखेंगे। पहले सिर्फ बड़े पब्लिकेशन हाउस ही बता सकते थे कि कैसी किताबें बेचने लायक होती है, लेकिन अब ऐसे कई छोटे पब्लिशर्स भी हैं जो डिमांड के हिसाब से आपकी किताब को प्रिंट करने के लिए राजी हो जाएंगे। अब अपनी किताब को अमेजन, आईट्यून्स और दूसरे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर भी पब्लिश कर सकते हैं। और जब लोग आपको गूगल पर ढूंढेंगे तो वो देखेंगे कि आप एक ऑथर हैं और आपके बारे में और ज़्यादा जानेंगे। दूसरे Key Person of Influence ज़्यादा पैसा कमाने के लिए या अपनी किताबें सस्ते में बेचने के लिए अपनी किताब को खुद पब्लिश करते हैं। अगर आपकी किताब बेस्ट सेलर नहीं भी बनती है तो कोई बात नहीं। ज़रूरी बात यह है कि आपने एक किताब पब्लिश की और लोग आपको उस टॉपिक पर एक एक्सपर्ट की तरह देखेंगे। जब आपकी किताब दुनिया के सामने आएगी तो आपको इवेंट्स में बोलने या पॉडकास्ट और इंटरव्यू देने के लिए बुलाया जाएगा। आप अपनी किताब की कॉपी अपने क्लाइंट्स और दोस्तों को दे सकते हैं जो आपके लिए और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ पैदा कर सकते हैं। स्टेप थ्री है प्रोडक्ट।
एप्पल इतना सक्सेसफुल क्यों है? क्योंकि उन्होंने करीब 20 सालों से कई बेहतरीन प्रोडक्ट्स बनाए। तेल की कंपनी इतना पैसा क्यों कमाती है? क्योंकि पूरी दुनिया में लगभग एक सदी से भी ज़्यादा वक्त से तेल की डिमांड रही है। अगर हम किसी दूसरी टिकाऊ एनर्जी की तरफ शिफ्ट करते हैं तो इन सभी तेल कंपनियों का दिवाला निकल जाएगा। पर आप, आपने भी शायद पहले अपने प्रोडक्ट को बेचा होगा। हो सकता है कि आपने एक एम्प्लॉय बनकर अपना वक्त भी बेचा हो, या फिर हो सकता है कि आपने अपने क्लाइंट्स को अपनी प्रोफेशनल सर्विसेज भी बेची हो। ये भी हो सकता है कि आपने पहले प्रॉपर्टी खरीदी और फिर उसे बेचा हो। एक Key Person of Influence होने के तौर पर आप ऐसे कई प्रोडक्ट बना सकते हैं जो आपके आइडियाज़ को चारों तरफ फैलाएंगे और आपके बिजनेस को भी बढ़ाएंगे। आपके पास एक प्रोडक्ट इकोसिस्टम होना चाहिए। हम किसी एक प्रोडक्ट को बेचने के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि प्रोडक्ट्स के एक सेट के बारे में बात कर रहे हैं जो आपके कस्टमर में से सबसे ज़्यादा वैल्यू पाने के लिए आपस में मिलकर काम करते हैं। ऐसा तब होता है जब आपके पास मुफ्त में देने वाले प्रोडक्ट्स होते हैं, सस्ते प्राइस पर बेचने वाले प्रोडक्ट्स होते हैं और आपके लॉयल फैंस के लिए हाई वैल्यू के प्रोडक्ट होते हैं। हर तरह के प्रोडक्ट का एक अलग मकसद होता है। ये रिलेशनशिप बनाना, खुद से खाना या किसी आइडिया को इम्प्लीमेंट करना भी हो सकता है। प्रोडक्ट का एक मतलब है एक ऐसा वैल्यूएबल आइडिया जिसे इस तरह से पैक किया गया हो कि लोग उसे आसानी से खुश होकर बार-बार इस्तेमाल कर सके। आजकल प्रोडक्ट खुद ही एक मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग टूल बन गया है। अगर आप अपने प्रोडक्ट को यूनिक और सबसे अच्छा बनाते हैं तो आपको ऐड बनाने के लिए कभी पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा। लोग उसे पसंद करेंगे और अपने दोस्तों को भी उसके बारे में बताएंगे। एक वैल्यूएबल प्रोडक्ट लोगों की ऑनलाइन और ऑफलाइन होने वाली बातों से और ज़्यादा फैलता है। डिजिटल प्रोडक्ट्स आपको अपने आइडियाज़ को कई लोगों के साथ शेयर करने का मौका देती है। अगर वो आपका पॉडकास्ट सुनते हैं तो वो आपसे जुड़ जाएंगे और देखेंगे कि ऐसी क्या चीज़ है जो आपको यूनिक बनाती है। अगर लोग आपके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, आपके वेबिनार ज्वाइन करते हैं या आपका ऑनलाइन टेस्ट देते हैं तो उन्होंने आपको जानने के लिए पैसा खर्च करना शुरू कर दिया है। डिजिटल प्रोडक्ट्स आपको ऐसे इंसान में बदल देते हैं जिसके साथ लोग बिजनेस कर सकते हैं। दूसरी तरफ प्रोडक्टाइज्ड सर्विसेज को एक तरह की पैक किया जाता है। आप इसे एक नाम भी दे सकते हैं, एक मैनुअल बना सकते हैं और इसे डिलीवर करने के लिए अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग भी दे सकते हैं। आपके प्रोडक्टाइज्ड सर्विस इसमें कस्टमर के लिए स्टैंडर्ड या पर्सनलाइज्ड चीज़ हो सकती है। फिजिकल प्रोडक्ट्स आपके आइडिया, कहानी या ब्रांड की मदद से बनाई गई कुछ खास चीज़ें होती हैं। आज फिजिकल प्रोडक्ट बनाना पहले जितना मुश्किल नहीं रहा है। आज आपको अलीबाबा जैसी वेबसाइट पर ऐसी फैक्ट्रियां मिल जाएगी जो आपके डिज़ाइन को प्रोड्यूस कर सकती है।
प्रोडक्ट्स आपको पैसा कमाने के ज़्यादा मौके देती है। जिन लोगों ने आपसे कुछ खरीदा है वो आगे आने वाले वक्त में आपसे और ज़्यादा खरीदना चाहेंगे। ये आपके साथ बिजनेस भी करना चाहेंगे। मान लीजिए कि आपको एक सेमिनार में बोलने के लिए बुलाया गया। आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के बदले में पचास डॉलर में तीस मिनट की स्पीच देने के लिए तैयार हो गए। अपने प्रेजेंटेशन के आखिर में आप कहते हैं कि आपने अभी जो सुना, अगर वो आपको पसंद आया तो आप मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम से और ज़्यादा सीख सकते हैं। मेरे पास आप सभी के लिए एक स्पेशल ऑफर भी है। जब आप सो रहे होंगे तभी आपके प्रोडक्ट्स अपना काम कर रहे होंगे। अगर आप एक एम्प्लॉई हैं और अपना टाइम बेचते हैं तो आप रोज़ सिर्फ आठ से दस घंटे तक काम कर सकते हैं और एक वक्त पर एक ही जगह हो सकते हैं। अगर ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप मौजूद होना ज़रूरी है तो आपके कमाने की भी एक लिमिट सेट हो जाएगी। दूसरी तरफ प्रोडक्ट्स आपको और बढ़ने और आज़ाद रहने का मौका देते हैं, क्योंकि आप उन्हें ट्वेंटी फोर बाई सेवन ऑनलाइन बेच सकते हैं और दुनिया भर में डिलीवर कर सकते हैं। आप अभी भी एक Key Person of Influence की तरह अपना वक्त बेच सकते हैं, लेकिन अब आपके वक्त की वैल्यू बढ़ जाती है। इसके अलावा आप सिर्फ उस ज़रूरी काम पर वक्त बिताते हैं जिससे आप सबसे ज़्यादा एंजॉय करते हैं। इससे पहले आपने प्रोडक्ट इकोसिस्टम के बारे में बात की थी। आइए उन दो तरह के प्रोडक्ट पर फोकस करते हैं जिन्हें आपको डेवलप करना चाहिए। सबसे पहले डिजिटल प्रोडक्ट्स को मुफ्त में देना शुरू कीजिए। वह लोगों को बताता है कि आप कौन हैं और उन्हें आपके साथ बिजनेस क्यों करनी चाहिए। आप आसानी से सिर्फ पॉडकास्ट बना सकते हैं और दुनिया भर के ऑडियंस तक पहुंच सकते हैं। अपने आइडियाज़ और एक्सपीरियंस को शेयर करने से लोगों को ये लगेगा कि आप एक एक्सपर्ट हैं और अपने फील्ड में वेल कनेक्टेड, यानी कि कई लोगों से अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं। आप एक इन्फॉर्मेशन किट भी बना सकते हैं। इसमें वर्कबुक्स और ट्रेनिंग के रिसोर्सेज भी हो सकती है। अगर लोग आपसे उन्हें कुछ सिखाने के लिए अक्सर कहते हैं तो यह आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। दूसरा मुफ्त डिजिटल प्रोडक्ट जो आप ऑफर कर सकते हैं वो है वेबिनार। यह एक ऐसा ऑनलाइन सेमिनार या पैनल डिस्कशन होता है जिन्हें आप दूसरे केपीआई के साथ बना सकते हैं। आइए आपको कुछ और टिप्स देते हैं। कुछ छुपाइए मत। अपने शानदार आइडियाज़ को सभी के साथ शेयर करने से कभी डरिए मत। जैसे जैसे लोग जानेंगे उनकी दिलचस्पी और भी बढ़ेगी, इसलिए उन्हें नया कंटेंट देते रहिए। अपने आइडियाज़ शेयर करने से आगे जाकर लोग आपके प्रोडक्ट खरीदने के लिए भी अट्रैक्ट होते हैं। जैसे सभी जाने माने शेफ हर हफ्ते अपनी स्पेशल रेसिपी अपलोड करते हैं ताकि ज़्यादा लोग उनके रेस्टोरेंट में आए। आपको सिर्फ एक खास कैटेगरी पर ही फोकस करना चाहिए। ऐसा प्रोडक्ट बनाएं जो लोगों की किसी खास प्रॉब्लम को सॉल्व करे। अगर आपका प्रोडक्ट बहुत अहम है तो किसी को भी उसमें दिलचस्पी नहीं होगी। आइए स्पेशल निश यानी कि कैटेगरी का एग्जाम्पल देते हैं।
सिट्टी किट्टी बिल्ली पालने वालों के लिए एक ऐसा ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो अपने पालतू जानवरों को कूड़े के डिब्बे के बजाय टॉयलेट का इस्तेमाल करना सिखाता है। यह प्रोडक्ट सुनने में तो थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन ये सभी कैट लवर्स को काफ़ी पसंद आता है। अभी तक हमने मुफ्त डिजिटल प्रोडक्ट्स की बात की है। अब आइए अपने लॉयल कस्टमर्स के लिए हाई वैल्यू वाले प्रोडक्ट्स बनाने की बात करते हैं। आपने अभी आइडिया शेयर किए हैं। इसके बाद लोग यह चाहते हैं कि आप उन आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट यानी कि लागू करें और उन पर काम करना शुरू करें। जैसे मान लीजिए कि आप एक फिटनेस ट्रेनर हैं, ये उन्होंने वजन घटाने वाला एक पॉडकास्ट बनाया है। अब लोग आपके जिम में एक्सरसाइज करने आएंगे और रेगुलर ट्रेनिंग के लिए आपसे मिलेंगे। अब आप शायद ये जानते हैं कि अब आपको अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग के लिए पुराने मीडिया की ज़रूरत नहीं है। आपको टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर या बिल बोर्ड्स पर ऐड देने के लिए पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आजकल लोगों के पास इतना वक्त ही नहीं है कि वो हर जगह से आ रही इन्फॉर्मेशन पर ध्यान दे। इसलिए इसका सीक्रेट यही है कि आपको अपने प्रोडक्ट में दिलचस्पी रखने वाले टारगेट मार्केट पर फोकस करना है। इसमें ऐसे लोग होते हैं जो आपके प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करने से खुद को रोक नहीं पाते हैं। ये पता लगाएं कि आपके प्रोडक्ट में ऐसा क्या है जो उसे इन लोगों के लिए यूनिक और अपीलिंग बनाता है। इससे पहले हमने कैट लवर्स के लिए पॉटी ट्रेनिंग सेशन के एग्जाम्पल की बात की थी। वो लेजर फोकस मार्केटिंग का एक एग्जाम्पल है। अपने बिजनेस को पूरी दुनिया में फैलाना नामुमकिन नहीं। आप अपने प्रोडक्ट को अमेजन पर बेच सकते हैं, दूसरे देशों में लोकल पार्टनर्स बना सकते हैं या दूर के देशों के लिए अपने प्रोडक्ट्स का लाइसेंस ले सकते हैं। स्टेप फोर, प्रोफाइल। अब तक आपने पिच बनाना, किताब पब्लिश करना, डिजिटल प्रोडक्ट्स बनाना सीख लिया है। जल्द ही लोग आपको गूगल पर सर्च करने लगेंगे। वो ये देखना चाहते हैं कि क्या आपके फील्ड में आपकी कोई जानता है, क्या लोग आपको पसंद करते हैं और क्या आप पर भरोसा किया जा सकता है। ये Key Person of Influence वाले लोगों की खूबियां हैं। लोगों को आपको आपका बायो, फोटो, ब्लॉग्स, वीडियो जैसी ज़रूरी चीज़ें दिखनी चाहिए। इससे वो आपको फॉलो करना चाहेंगे और वो आपका कंटेंट देखेंगे। अगर आप किसी दिलचस्प इंसान से मिलते हैं और आपको पता चलता है कि वो सोशल मीडिया पर नहीं है तो ये काफ़ी बुरा लगता है। ऐसा होने से लोग आपकी वैल्यू पर शक करते हैं। इस बात को जानने के लिए सालों से हम गूगल का सहारा लेते आए हैं कि हम किसी इंसान पर कितना विश्वास कर सकते हैं। दूसरे केपीआई भी आपको आपकी ऑनलाइन प्रोफाइल देखकर ही जान लेंगे। आप शायद अपने फोटोज़, वीडियोज़, ऑडियो, उस आर्टिकल्स, आइडिया शेयर करने के लिए सही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करने के बारे में जानते होंगे। सोशल मीडिया की सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपका कंटेंट उन लोगों तक पहुंचाता है जो सच में उसमें दिलचस्पी रखते हैं। ये टीवी कमर्शियल्स या प्रिंटर डेट के लिए पैसा देने से कहीं ज़्यादा असरदार होता है, क्योंकि लोग आजकल टीवी एड वगैरह पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं।
दूसरी तरफ सोशल मीडिया आपको बहुत कम पैसों में सीधा अपने टारगेट मार्केट से जुड़ने का मौका देता है। आप अपने फॉलोअर्स के साथ लंबी बातचीत कर सकते हैं। इसके साथ ही आप उन लोगों के साथ अच्छा कनेक्शन बना सकते हैं जिन्होंने आपको ढूंढने की कोशिश की है। अपनी ऑनलाइन प्रोफाइल बनाने के लिए आपका क्लियर पर्पस होना चाहिए। सबसे पहले लीड्स जनरेट करना यानी कस्टमर ढूंढना। ये आपको उन डिजिटल प्रोडक्ट से मिलेंगे जो आपने फ्री में शेयर किए हैं। आमतौर पर आप लोगों से उनका ईमेल एड्रेस मांगते हैं ताकि आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स उन्हें भेज सकें और उन्हें अपनी मेलिंग लिस्ट में शामिल कर सकें। यह लोग आपको अपने दोस्तों को भी रेफर करेंगे। आपको सोशल मीडिया अकाउंट बनाने होंगे ताकि ये लोग आपको ढूंढ सके। दूसरा है लीड्स को सेल्स में बदलें। जितना ज़्यादा लोग आपके बारे में जानेंगे उतने ही ज़्यादा चांसेस होंगे कि वो आपसे कुछ खरीदेंगे। वो आपको जानते हैं, पसंद करते हैं और आप पर इतना भरोसा करते हैं कि अपना पैसा आपके प्रोडक्ट या सर्विस पर खर्च कर सकें। मान लीजिए कि आप एक अकाउंटेंट की वेबसाइट पर गए, आपने उसके ब्लॉग्स और वीडियोस देखे, आपने वो बड़े-बड़े पब्लिकेशन भी देखे जिनमें उनके बारे में बताया गया था और साथ ही उनके आर्टिकल्स के लिंक्स भी देखे। ऐसा हो सकता है कि आप शायद इससे अकाउंटेंट की अपडेटेड प्रोफाइल की वजह से उसकी सर्विस को यूज करें। तीसरा मकसद है कस्टमर से ज़्यादा पैसे खर्च करवाना। लोग आमतौर पर कार, टीवी खरीदने या फॉरेन ट्रेवल का फैसला लेने में कई घंटे लगाते हैं। जब तक वो इसके बारे में अपना मन बना रहे हैं तब तक उन्हें बिजी रखने के लिए आपके पास ज़रूरी कंटेंट होने चाहिए। जैसे जैसे वो आपके बारे में सुनते, देखते और पढ़ते हैं, उन्हें इस बारे में अच्छे से समझ में आता है कि उन्हें इसे खरीदने पर कितना पैसा खर्च करना चाहिए। शुरुआत में लोग हमेशा यह चाहते हैं कि उन्हें सबसे सस्ता ऑप्शन मिले, लेकिन आपके बारे में ज़्यादा जानने से उन्हें आपके ज़्यादा महंगे लेने लेकिन हाई क्वालिटी वाले प्रोडक्ट की वैल्यू दिखाई देने लगती है। चौथा है लोगों को वापस लाते रहना। आज लोगों पर जैसे चारों तरफ से इंफॉर्मेशन की बौछार हो रही है और लोग हमेशा बिजी रहते हैं, लेकिन अगर वो लगातार आपका नया कंटेंट देखते रहेंगे तो वो, वो आपको कभी भी नहीं भूलेंगे। अगर आप उन्हें हफ्ते में एक ईमेल करेंगे तो लोग आपको अनसब्सक्राइब कर देंगे, लेकिन अगर आपके पास हर रोज़ या वीकली इंस्टाग्राम पर देने के लिए नया पोस्ट होगा या यूट्यूब पर आप वीडियोज अपलोड करेंगे तो आपके फॉलोअर्स को ये पसंद आएगा। नया कंटेंट उन्हें आपके प्रोडक्ट और प्रोमो के बारे में अपडेटेड रखता है। पांचवा है कॉस्ट, यानी कि खर्चे को कम करना। सोशल मीडिया पर रहने से आपकी सबसे बड़ी बचत जो होगी वो है एडवर्टाइजिंग कॉस्ट। पुराने ज़माने के मीडिया महंगे होने के साथ साथ बिना टारगेट के काम करते थे। कमर्शियल्स और ऐड बनाने पर बहुत सारा पैसा बर्बाद किया जाता था और लोगों को इसकी कोई परवाह नहीं होती थी। दूसरी तरफ सोशल मीडिया कम कॉस्ट होने के साथ साथ एक टारगेट के साथ काम करता है। आपका कंटेंट उन लोगों तक पहुंचता है जो आप में दिलचस्पी रखते हैं। छठा है अपने ब्रांड को इम्प्रूव करना।
आपका मैसेज सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर लगातार आना चाहिए। ब्रांड ही वो चीज़ है जो आपको आपके कंपटीटर से अलग बनाता है। यही आपको यूनिक और वैल्यूएबल बनाता है। अपने प्रोडक्ट्स को बेचने और आपके साथ काम करने के लिए पार्टनर्स ढूंढने के लिए ये बेहद ज़रूरी है। केपीआई होने के नाते आपको गूगल पर सर्च किए जाने पर आपसे जुड़ी इन्फॉर्मेशन आनी चाहिए। इसका मतलब है कि लोग जानते हैं कि आप कौन हैं, आप कैसे दिखते हैं, आप क्या रिप्रेजेंट करते हैं या नहीं दिखाते हैं और आपसे कैसे कांटेक्ट करना है। अगर आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हैं तो ऐसा कर पाना आसान हो जाता है। गूगल को आपके ऑनलाइन मौजूदगी और आपके कंटेंट की रेगुलर अपडेट पसंद आएंगे। जैसे ही लोग आपका नाम ढूंढेंगे वो आपके पास आएंगे। जैसे जैसे वो आपको बेहतर तरीके से जानने लगेंगे वो आपको पसंद करेंगे। हालांकि आपको इस बात का खास ध्यान रखना होगा कि आप क्या शेयर करते हैं, क्योंकि आपका कंटेंट दुनिया भर के लोगों तक पहुंचता है। स्टेप फाइव, पार्टनरशिप। एक ऐसी चीज़ है जो बहुत सारा पैसा कमाने वाले केपीआई को उन अच्छे दिखने वाले लोगों से अलग करती है जो इतना पैसा नहीं कमाते जितना उन्हें कमाना चाहिए। वो चीज़ है पार्टनरशिप। इसका मतलब है कि आपको अपने वक्त का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने और तेज़ी से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट पाने के लिए दूसरे केपीआई के साथ काम करना होगा। मान लीजिए कि किसी मेलिंग लिस्ट में पहले से ही हज़ारों लोग हैं, उनके पास पहले से ही मुफ्त प्रोडक्ट्स हैं जिन्हें वो ज़्यादा एक्सपोजर के लिए आपके साथ बेचने के लिए तैयार हैं। उनके पास पहले से ही एक कमाल का ब्रांड है और वो एंडोर्स करने के लिए नए प्रोडक्ट्स ढूंढ रहे हैं। आपने अपना बिजनेस बनाने के लिए पिछले कुछ सालों में कड़ी मेहनत की है। कोई दूसरा भी ऐसा ही कर सकता है जब आप कोलैबोरेट यानी कि साथ काम करेंगे और आप अकेले के मुकाबले कहीं ज़्यादा पैसे कमाएंगे। पार्टनरशिप की शुरुआत अच्छे इरादे से होनी चाहिए। जिस इंसान के साथ आप काम करते हैं आपको उसकी ज़रूरत का सच में ध्यान रखना चाहिए। आपको चीज़ों को उनके नज़रिए से देखना चाहिए और उतना ही एफर्ट लगाना चाहिए जितना वो लगा रहे हैं। अच्छा पार्टनर बनने से आगे जाकर आपको एक Key Person of Influence के तौर पर सक्सेसफुल होने में मदद मिलती है। तो केपीआई बनकर आपके पास किस तरह की डील्स हो सकती है? सबसे पहला है एफिलिएट पार्टनरशिप। इसमें दूसरे केपीआई आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं और उन्हें हर सेल पर कमीशन मिलता है। आप उन्हें एक ऐसा लिंक देते हैं जो लोगों को आपकी वेबसाइट पर ले जाता है। वो उस लिंक को अपने पोस्ट और वीडियोस पर डालते हैं। जब लोग उस लिंक से कुछ खरीदारी करते हैं तो आपके पार्टनर केपीआई को कमीशन मिलता है। इसमें फ़ायदा ये है कि आप मार्केटिंग पर तभी पैसा खर्च करते हैं जब लोग आपके प्रोडक्ट के लिए पैसा दे देते हैं। दूसरा है को प्रमोशन। इसमें दो केपीआई अपने मेलिंग लिस्ट को आपस में शेयर करते हैं और दूसरे लोगों को दूसरे के प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन भेजते हैं। आपको कुछ ऐसे लोग भी मिल सकते हैं जो आपके ईमेल का कभी जवाब नहीं देते, लेकिन आपके पार्टनर्स के ऑफर में दिलचस्पी दिखाते हैं।
तीसरा है प्रोडक्ट क्रिएशन पार्टनरशिप। इसमें यहाँ पे एक नया प्रोडक्ट बनाने के लिए दूसरे केपीआई के साथ कोलेबोरेट यानी कि मिलकर काम करते हैं। उस प्रॉब्लम के बारे में सोचिए जैसा कस्टमर सॉल्व करना चाहता है। जैसे मान लीजिए कि एक कंप्लीट मेकओवर पैकेज ऑफर करने के लिए आप एक इमेज कंसल्टेंट, मेकअप आर्टिस्ट और फोटोग्राफर के साथ कोलेबरेट करते हैं। यहाँ कस्टमर अपना मसल नहीं बनाना चाहता है बल्कि अच्छा दिखाना चाहता है। तो आप एक बेहतरीन डील ऑफर करने के लिए अपने प्रोडक्ट्स को साथ में जोड़ भी सकते हैं। चौथी है फ्री बंडल ग्रुप। इसमें आप दूसरे केपीआई के साथ मिलकर मुफ्त चीज़ों का एक बास्केट बनाते हैं। ये नई लीड जनरेट करने में काफ़ी असरदार होता है। जैसे आप एक फ्री मोटिवेशनल ट्यूटोरियल बनाते हैं, फिर आपका एक दोस्त जो कारो फैक्टर यानी कि हड्डियों का डॉक्टर है, फ्री में रीढ़ की हड्डी को देखने के लिए तैयार हो जाता है। आपका दूसरा दोस्त जो एक योगा इंस्ट्रक्टर है, वो अपना पहला सेशन फ्री में ऑफर करने के लिए तैयार हो जाता है। आप इसे कैसे कर सकते हैं? हमेशा ये सोचिए कि आप लोगों के साथ कोलेबरेट कैसे कर सकते हैं, ना कि उन्हें कुछ बेचने के बारे में सोचें। जब आप किसी इवेंट में जाएं तो देखिए कि आप लोगों के साथ पार्टनरशिप कैसे बना सकते हैं। उन लोगों से अलग बने जो किसी को कुछ बेचना चाहते हैं। हमेशा ऐसी पार्टनरशिप कीजिए जिसमें दोनों पार्टी को फ़ायदा हो। दूसरे केपीआई से बात करें और देखें कि क्या उनके पास एक बड़ी मेलिंग लिस्ट है या एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपके प्रोडक्ट को किसी तरह पूरा कर सकता है। ये एक अच्छा ब्रांड है या डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है। आप सही पार्टनर्स को ढूंढकर ज़्यादा पैसा कमाएंगे। इवेंट्स में जाने के अलावा आप रोज़ तीन केपीआई से कांटेक्ट करने की आदत भी बना सकते हैं और देख सकते हैं कि आप उनके लिए क्या कर सकते हैं। एक पोटेंशियल पार्टनर से मिलने के लिए यह कुछ टिप्स दिए गए। किसी अच्छे रेस्टोरेंट या होटल में एक वेन्यू सेट करें। ये आपके उनके ऑफिस से कहीं बेहतर होता है, क्योंकि बाहर मिलने का मतलब है कि आप दोनों को एक जैसा सोचने आए हैं। एक ऐसी सिचुएशन का माहौल बनता है जिसमें दोनों पार्टी फायदे में रहती है। एक सिंपल सा गिफ्ट लेकर जाइए। यह एक ऐसा गेस्चर है जिसका मतलब है कि आप अपने पोटेंशियल पार्टनर की ज़रूरत के बारे में सोचते हैं। यह गिफ्ट आपकी किताब की एक कॉपी या कोई आर्टिकल हो सकता है जिसमें उन्हें दिलचस्पी हो सकती है। पहले दोस्ती कीजिए। उस इंसान के बारे में कोई ऐसी बात ढूंढिए जो आपको पसंद हो और दोनों के फायदे के बारे में बात कीजिए। इसके बाद आप नेगोशिएट करना शुरू कर सकते हैं। जिन चीज़ों से आप समझौता नहीं कर सकते, मीटिंग से पहले ही उन पर बात कर लीजिए। अपने डील ब्रेकर्स को लेकर क्लियर रहिए। अगर आपने किसी को मीटिंग के लिए बुलाया है तो खुद बिल चुकाइए। ये दिखाता है कि आप उस इंसान के वक्त को वैल्यू देते हैं। इसके बाद आता है फॉलो अप करना। इसका मतलब है कि अपने शब्दों को एक्शन में बदलिए। जैसे आपने उस इंसान से कहा कि आप उन्हें अपने किसी दोस्त से मिलवाएंगे, तो ईमेल भेजिए और मीटिंग से निकलने के तुरंत बाद उन्हें एक दूसरे से कनेक्ट कीजिए। इससे पता चलता है कि आप एक ईमानदार इंसान हैं और सच बोलते हैं।
और अब वो मोड़ जिसे हम कहते हैं कंक्लूजन, यानी कि जितने भी चैप्टर्स हमने पहले सुने और पढ़े उन की पॉइंट्स को हम यहाँ पर रिवाइज करेंगे। तो सबसे पहले आपने जाना कि पिच इस बात का जवाब देता है कि आप क्या करते हैं। खुद के बारे में बताएं, किसी प्रॉब्लम को समझाएं, उससे होने वाले असर पर बात करें, अपना सॉल्यूशन सबके सामने रखें, आपको जो कहने की ज़रूरत है कहें और एक पॉजिटिव नोट के साथ अपनी पिच खत्म करें। अपनी पिच को शिद्दत और कॉन्फिडेंस के साथ सबके सामने रखने के लिए अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें। दूसरा, आपने अपनी किताब को पब्लिश करना सीखा। आप थॉट लीडरशिप, इंटरव्यू की किताब, टिप्स की किताब, पिक्चर बुक या एक क्रिएटिव पीस में से कोई भी किताब लिख सकते हैं। अपने आप को गाइड करने और फीडबैक देने के लिए ऑथर्स का कोई ग्रुप ज्वाइन करें। आप अपनी किताब को अमेजॉन या किसी छोटी पब्लिकेशन कंपनी के जरिए पब्लिश कर सकते हैं। तीसरा, आपने प्रोडक्ट क्रिएट करना सीखा। फ्री डिजिटल प्रोडक्ट लोगों को आपके बारे में बताता है। हाई वैल्यू वाले प्रोडक्ट्स आपके लॉयल कस्टमर के लिए काम करते हैं। पुराने ज़माने की मार्केटिंग टेक्निक अब किसी काम की नहीं रही। आपको अपनी नीच यानी कि एक खास कैटेगरी ढूंढनी होगी और अपने प्रोडक्ट को सबसे अच्छा बनाना होगा। अगर आप अपने टारगेट मार्केट की ज़रूरतों पर फोकस करते हैं तो आपके प्रोडक्ट की चर्चा लोगों के आपस में बात करने से ही चारों तरफ होने लगेगी। चौथा, आपने अपने कंटेंट को रेगुलरली अपडेट करना सीखा। सोशल मीडिया पर होने से आपको लीड जनरेट करने में, लीड्स को सेल्स में बदलने में, ज़्यादा पैसा कमाने में, लॉयल कस्टमर बनाने में, एडवर्टाइजिंग कॉस्ट को कम करने में और अपने ब्रांड को मजबूत करने में मदद मिलती है। लोग आपको गूगल पर ढूंढना चाहेंगे और आपकी इन्फॉर्मेशन वहाँ ज़रूर होनी चाहिए। पांचवा, आपने पार्टनरशिप बनाना सीखा। आप पार्टनरशिप को प्रमोशन, प्रोडक्ट क्रिएशन, पार्टनरशिप या फ्री बंडल ग्रुप से जुड़ सकते हैं। पार्टनर ढूंढने के लिए इवेंट्स में जा सकते हैं या हर रोज़ तीन केपीआई से कांटेक्ट कर सकते हैं। हमेशा कोलैबोरेट करने की कोशिश कीजिए। कुछ बेचने पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। Key Person of Influence बनने या अपने फील्ड में ज़्यादा पैसा कमाने वाला और सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल इंसान बनने के लिए आपको इन फाइव स्टेप्स की ज़रूरत है। सिर्फ इन फाइव पीस को याद रखिए: पिच, पब्लिश, प्रोडक्ट, प्रोफाइल और पार्टनरशिप। जब आप इस मेथड को फॉलो करते हैं तो आप क्लैरिटी, क्रेडिबिलिटी, विजिबिलिटी, ग्रोथ और प्रॉफिट कमाएंगे। इससे आप ज़्यादा पैसे कमाएंगे, अपने फील्ड में आपको सब पहचानने लगेंगे और आपके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज आने लगेंगी। सबसे बड़ी बात तो यह है कि इसमें आपको मज़ा भी आएगा। उन केपीआई के बारे में सोचिए जिन्हें आप पसंद करते हैं। आप भी उनके जैसा बन सकते हैं। आपको सिर्फ फाइव पीस को फॉलो करते रहना होगा। उसके बाद आपको बस एक्शन लेना है। कमाल की बात यह है, ये समरी उस लाइन से फिनिश हुई है जो मैं हमेशा हर समरी के एंड में कहता हूँ। ये लर्निंग को लाइफ में प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना है, यानी कि एक्शन तो लेना ही होगा, क्योंकि समरी ने भी बहुत सारे पॉइंट हमें बताया है, हमें गाइड किया है, जिसकी वजह से डैम श्योर आप एंथुजियास्ट में होंगे ही।
मगर वो एंथुसियाज्म धरा का धरा रह जाएगा अगर आप एक्शन नहीं लेंगे तो, क्योंकि बैलून में से गैस धीरे धीरे निकलती ही है ना। पर कई लोगों का तो जोश फिर सोडा वाटर जैसा हो जाता है। सोडा ओपन किया, बहुत सारा फिज निकला और उसके बाद सारा जोश ठंडा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह समरी आपको बेहद पसंद आई होगी। पहला एक्शन आपको यही लेना है कि आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि कौन सा पॉइंट आपके लिए बल्ब ऑन मोमेंट था जिसने आपको सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया। तो मिलते हैं आपसे फिर अगले बुक समरी में। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल और सुनते रहिए समरी फॉर यू। जय हिंद, जय भारत।